हेलो एप्टीबान कैसे हो आप सभी आई होप कि सभी लोग अच्छे होगे अगर अच्छे हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना ज्यादा से ज्यादा से शेयर करना तो आज मैं जो वीडियो लेकर आई हूँ वह केराटीन ट्रीटमेंट और हेर इस्मूथनिंग के उपर है किस तरीकी से हम उसको पता करेंगे तो इसके लिए आपके बालों का जो टेक्शर है आपको दिखा देगा कि आपके बालों में प्रोटीन की कमी है आपके बाल बहुत ज़्यादा फिजी फिजी लगेंगे और इनकी जो बिल्कुल रूट्स हैं बिल्कुल ऐसे लगेंगे तो उसके क्या क्या फीचर्स होते हैं आपके बाल बहुती ज्यादा फीजी होते हैं और सेकंड है आपके बालों में मोश्चर नहीं है मोश्चन नहीं है तो आपके बाल खड़े-खड़े रहेंगे और एकदम अच्छे से नहीं दिखेंगे तो केराटीन ट्रीटमेंट किया कैसे जाता है क्या किया जाता है केराटीन ट्रीटमेंट में आपके बालों के साथ जो आप सेलुन पार्लर वगरा जहां भी कराते हो करते हैं वह हमारे हेर्स को लॉस ही पहुंचाता है कुछ दिन तो हमें बहुत अच्छे लगते हैं कि बहुत अच्छे हेर्स हो चुके हैं बट कुछ दिन बात जब हम देखते हैं कि हमारे हेर्स की वह कंडिशन हो गई होती है फिर हमें आगेन कराना पड़ता है तो जो करते हैं वो करते कैसे हैं मैं पहले आप लोगों को यह बता दूँ कि हमाएC3 मिज्ट केमिकल पहुचा जाता है थिश्यरम हासी और हीड देने के बाद हमारे के क्योटिकल्स हैं जो खुल जाते हैं यानि और हो पन में बालों में किरणे स्त। और फिर कुछ टाइम बाद ही वो जब तक गर्म रहते हैं तब तक खुले हुए रहते हैं उसके बाद ही फिर automatically ही वो उसके बालों के जो भी हमारे बालों की जो इसकी करेटीन की validity होती है वो 2 से 6 मन्त होती है, अब लिस्ट इतनी होती है और वो होता है एक हमारे उसके उपर बजट के उपर कि हमने किस तरह का करेटीन कराया है तो उसी के अकॉर्डिंग वो होगी तो हमें इस चीज का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि हमें अपने हेर्स को लॉस नहीं करना जैसे भी हेर्स हैं बिल्कुल भी हीट तो देनी नहीं आप लोग जानते ही हो कि हीट हमारे हेर्स के लिए कितनी ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा लॉस पहुँचाती है तो इसके लिए ना हमें करना क्या है कि हम अपने घर पर ही अपने हेर्स के साथ केराटीन ट्रीटमेंट कर सकते हैं हमें कहीं भी जाने की जरुवत नहीं है और इससे पहले मैंने एक और वीडियो डाला है तो यहां पर सबसे पहले चलो मैं आपको बाद मैं बताती हूं थिरी टेबल स्पून के करीब आपको राइस लेने हैं जो कि वोईल्ड राइस है मेरे रात के बचे हुए हैं आप अपन सब्सक्राइबल नहीं होगा कोकोनट मिल्क आई नो पट मेरे पास रो मिल्क था तो मैंने वही ले लिया है अब मैं अच्छे से मिक्सी जार में डाल करके पीस लिया देखे कितना स्मूथ पेष्ट बना है इसका अब इसमें मुझे क्या करना है दो इसमें डाले हैं विटा बादा तर लोग यूज करते हैं आज कल होम रेमीडी इज के लिए तो आपको यह करना है दोनों कैप्सूल को डाल लेना है और उसके बाद आपको डालना है कोकोनट ओयल मेरे पास यहां पर कोकोनट मिल्क नहीं था तो मैंने कोकोनट ओयल डाल लिया है तो मुझे मिक्स कर कर सकते हो केस्टर ओयल वैसे यह ग्रोथ वगरा के लिए सही रहता है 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 स्मूथनिंग में कोकोनट ओयल यूज होता है जादा तर तो आप लोगों को इसको अच्छी तरीके से पेस्ट तो बन कि हमें इसने स्टोर करके नहीं रखना है बिलकुल भी पेस्ट अब कि हमारा बन करके रेडी हो गया है और हमें हम इसे बीक में वन टाइम अपलाई कर सकते हैं तो बीक में वन टाइम अपलाई करेंगे तो हमारे हेर्स को केराटीन की कोई जरुवत नहीं होगी मन्त में आप त्री टाइम तो अपलाई कर ही लीजिएगा क्योंकि आप अगर घर पर रहते हो तो इजिली कर सकते हो क्योंकि हम हमारे घर पर चावल तो बच ही जाते हैं तो हम उसे कर सकते हैं और इसके बाद हमें करना क्या है क्योंकि थोड़ा सा पीछे की वोईस को माइंड मत करिएगा क्योंकि फैमिली में सोर सरावा होता ही रहता है तो आप लोगों को फिर इसके बाद इसे लगाने के बाद आपको मैं बताऊंगी किस तरीके से लगाना और आप मेरे पहले हैर्स को देखिएगा और देखिए यह हैर्स देखिएगा मेरे कितने फिजी फिजी हो र तो मैं वास करके है आप लोगों की साथ वीडियो बना रही हूं, जीसे कि आप मेरे से अच्छे से देख सको कि किस तरीके का हरेम PAR 20 क रिजल्ट मिलता है हम लोगों को और पूरे हैर्स में कर लेना है और इसको 20 से यचान 30 मिनर्ट से अक्षा नहीं समयदों डिया है अगर हम यforme से वैसे कर देंगे तो वह दोल जाएगा तो हमें से वास करने हैं या फिर दितना सम्पु आप यूज करते हुश का आधह आधी क्वांटटी में आप यूज करके वास उससे क्या होगा कि फर्स्ट बास में आपके हैर्स जैसे मेरे दिखाई दे रहे हैं उस तरीके के हो जाएंगे अगर सेकंड बास जब भी करो गया वन डे आफटर वन डे या तू दो उसके बाद आपके हैर्स को देखना तो इतने ज्यादा अच्छे हो जाएंगे कि आपको पता ही नहीं चलेगा आपके सब्सक्राइब है तो आप इस तरीके से भी आप इससे कर सकते हो तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो ज्यादा से ज्यादा सेयर करना बाई बाई मिलती हो नेक्ट वीडियो के साथ